हेलो, आप सभी का स्वागत है। चलिए, और स्वागत बढ़िया करो यार ना। चलिए आइएगा, आज हम pipe and cistern का पार्ट टू कवर करने वाले हैं और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा भाई। सिलेक्शन की दहाड़ डेली रात को नौ बजे चल रही है। pipe and cistern के हमने एक प्लस सेशन और कर दिया, अब कल टाइम स्पीड भी डिस्टेंस करेंगे अपन लोग, ठीक है, तो टेंशन लेनी नहीं है। ओके आइएगा शुरुआत करते हैं। एडवांस मैथ भी चालू करेंगे अब, जब अर्थमेटिक के दो तीन चैप्टर हो जाएंगे तब। ये जीके की बुक है, अगर आपको जीके पढ़ने में तकलीफ हो रही है या आप जीके नहीं पढ़ पा रहे हैं, किसी और अन्य बुक से भी आपने ट्राई कर लिया है तो, और आपने बाकी टीचर से भी पढ़ लिया है, उसके बाद भी जीके याद नहीं हो रही है, दिक्कत आ रही है पढ़ने में, तो मैं आपको ये बुक रिकमेंड करता हूँ। ये जीके की बुक है, जनरल नॉलेज की, complete GK book by Sonia ma'am. ये फ्लिपकार्ट अमेजोन पर अवेलेबल है, अच्छी बुक है, आपको अलग लेवल के जीके को देखने को मिलेगा, ठीक है। और अगर आप मेरे साथ गणित पढ़ना चाहते हैं, पूरी मैथ्स पढ़ना चाहते हैं, कंपटीशन एग्जाम्स के लिए क्रैक करने के लिए कोई भी मैथ अगर आपको बेटर पढ़ा सकता है तो मैं ही, मैं समझता हूँ कि मैं ही हूँ। हाँ, बहुत अच्छे तरह से मेरा ये बैच चल रहा है, फाउंडेशन बैच, जो कि रेलवे कैरेविल ऐप पर रेलवे सेक्शन में ये बैच चल रहा है। आपको मेरे साथ में जुड़ना है, ठीक है। ये पैनेश ऑफ अर्थमेटिक है, नेक्स्ट वीक ये बुक लॉन्च हो जाएगी आप लोगों के लिए। अब ये सिक्स नंबर से शुरू करेंगे हम, कल के को जो क्वेश्चंस थे वही करने वाले हैं। उम्मीद करूंगा कि आप लोगों ने बनाए हैं प्रश्न और आंसर भी आपके आए होंगे। तो क्या आंसर इसका आया जरा बता मेरे भाया। अठारह आंसर आ रहा है, शुभम का भी ठीक है, निकिता का भी ओके है, श्रेया, अनु और प्राची, साकेत, अनामिका, आनंद, रत्नाकर, प्रियंका, अंकिता। अच्छा है भाई, आपने सबने किया है। एटीन इसका राइट आंसर भी है। देखिएगा, ए और बी एक टैंक को बारह घंटे में और सोलह घंटे में भरते हैं। ए और बी है बारह घंटे और सोलह घंटे में भरते हैं। सी पूरे टैंक को चौबीस घंटे में खाली कर देता है। ये खाली करने वाला टैंक है इसलिए माइनस लगा रहा हूँ, ठीक है। तो एलसीएम आप ले लीजिए कि ऐसा ले लीजिए तीनों से कट जाए, बोले नाइन्टी सिक्स, तो बारह अट्ठे छियानवे, सोलह छः छियानवे, अड़तालीस भी हो जाएगा सर। तो बारह चौके अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस और चौबीस दूनी अड़तालीस। तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए, लेकिन चार घंटे बाद बी को बंद कर दिया जाए।
तो मैं यूं कह सकता हूं क्या आप लोगों से कि बी को लगाओ मत ना काम पर, तो चार घंटे का काम बी का अगर हटा देंगे तो छत्तीस है और बी है ही नहीं, तो अब दो की एफिशिएंसी के साथ अठारह मिनट में टंकी भर जाएगी। दो क्यों? केवल ए और सी काम कर रहे हैं लगातार। कैसा लगा ये तरीका? डायरेक्टली हमने कर लिया, पूरी टैंक को भरने में अठारह लगेंगे। मैंने पता है क्या किया, वो जो बी था ना मैंने उसको निकाल ही दिया, चल निकले यहाँ से भाई, फिनिश हो ले चल, ऐसा किया। और ये तरीका मेरा है जो मैंने आपको समझाया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, करके दिखाइए ऐसा प्रश्न को क्या आंसर आप देंगे। आंसर आ गया है बारह सही दो बटे पांच। आनंद, निकिता, फर्जिया, शर्वनी, मयंक, सोनाली, साकेत, अनु, प्रियंका, नेहा, एमालिन, संजय, श्रीकांत, शिशिर, आर एन, कुलदीप, चांदनी, बहुत अच्छे भाई। हरे कृष्ण, राजकुम राजकृष्ण साहू, बहुत अच्छे। देखो ए और बी एक खाली टैंक को दस घंटे में और बी सोलह घंटे में भर सकता है। उन्हें बारी बारी एक घंटे के लिए खोला जाता है, तो टोटल आप मान लीजिए भैया अस्सी, जिससे कि इसकी एफिशिएंसी आठ आ जाए और इसकी एफिशिएंसी आ जाए पाँच। अब कहानी शुरू हो चुकी है, बारी बारी से एक एक घंटे के लिए खोला जाता है। पहले बी को खोल दिया जाता है, फिर ए को खोल दिया जाता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ तेरह यूनिट टैंक भर रहा है दो घंटे में, तो यहाँ हम कह सकते हैं कि यार तेरह छिंग अठहत्तर और यहाँ हो गया छः दूनी बारह। अब अठहत्तर यूनिट तो भर चुका है, अभी कितना बाकी है, दो यूनिट भरना और बाकी है, तो दो बटे पाँच, दो यूनिट भरने के लिए समय कितना लगेगा, दो बटे पाँच, तो बारह सही दो बटे पाँच। दो बटे पाँच क्यों? क्योंकि बी पहले आएगा और पाँच भरता है एक, एक घंटे में, तो हमें तो केवल दो ही भरवाना है, तो दो बटे पाँच घंटे में, तो बारह सही दो बटे पाँच आपका सही उत्तर है। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर है। बना लिया ना, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए तैयार है, देखते हैं कौन करता है। ये लीजिए आपकी स्क्रीन पर है, करिए, क्या आंसर निकालते हो आप। कितने बजे टैंक खाली हो जाएगा बताओ।
ए और बी क्रमशः एक घंटे और दो घंटे में किसी टैंक को भर सकते हैं। सी भरे हुए टैंक को एक घंटे पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है। एक घंटे पंद्रह मिनट का मतलब एक सही एक बटे चार यानी कि पाँच बटे चार खाली कर सकता है। तो टोटल वर्क मैंने ले लिया दस, यहाँ आ गया दस, यहाँ आ गया पाँच और यहाँ आ गया कितना आठ माइनस में। ए और सी को नौ बजे सुबह एक साथ खोल दिया जाता है। ए और सी को यानी कि दो यूनिट भर रहा है अभी तो, और सुबह नौ बजे खोल दिया गया है। दो घंटे तक चला रहा ये काम, केवल चार यूनिट ही टैंक भर पाया है और ग्यारह बज चुके हैं सुबह सुबह के। अब केवल ए को बंद कर दिया जाता है दो घंटे बाद, तो ए को बंद कर दिया, अब टंकी कितनी खाली, टंकी तो खाली होगी, और बी को खोल दिया। अच्छा, तो अब टंकी खाली कैसे हो रही है? तीन की एफिशिएंसी से। <clears throat> तीन की एफिशिएंसी से। क्यों? अगर आप बी को खोल दोगे तो आप देख रहे हो तीन की एफिशिएंसी टंकी खाली हो रही है, हो रही है। अब टंकी खाली हो रही है तो टाइम कितना लग जाएगा? बोले चार यूनिट भरी है उतनी खाली हो जाएगी फिर तो यहाँ लग जाएगा सर एक घंटे और बीस मिनट और लो, तो यानी कि कुल मिलाकर कहानी क्या कहती है, बारह बज के बीस मिनट पे आपकी ये टंकी पूरी तरीके से खाली हो जाएगी। यहाँ कहानी वही है कि जितना आपने भरा है ना उतना ही खाली होगा। तीन की एफिशिएंसी कहाँ से आ गई खाली होने के लिए? क्योंकि बी और सी दोनों खुल गए अब, तो एक घंटे बीस मिनट और, तो ग्यारह बजे के बाद में एक घंटे बीस मिनट यानी कि बारह बज के बीस मिनट। ठीक है, <clears throat> आइए अगला करिए। आराम आराम से करना, हर क्वेश्चन अच्छा है, सब रिवीजन हो जाएगा और इन्हीं में से ही पेपर में प्रश्न मिल जाएंगे। इससे बढ़िया क्या हो सकता है किसी बच्चे के लिए।
अभी आंसर निकल कर आया स्टूडेंट्स का बहत्तर परसेंट, बिल्कुल सही है। एक टैंक है सर, तीन नल लगे हुए हैं, एक नल ए है, एक नल बी है और एक नल सी है। ये टैंक को 10 घंटे, 20 घंटे और 25 घंटे में भर सकते हैं। टोटल अगर मैं मान लेता हूँ 100 मैंने मान लिया, यहाँ पर हम देख सकते हैं ये 10 आ गया, ये 5 आ गया और ये 4 आ गया। ये भरने वाले हैं। सबसे पहले तीनों नल एक साथ खोले जाते हैं तो 15 और 4 19 और 2 घंटे के बाद सी को बंद कर दिया जाता है, 38 भर चुका है। अब सी को बंद कर दिया, अब ए और बी चले रहते हैं और प्रारंभ से 4 घंटे बाद यानी कि 15 की एफिशिएंसी से 2 घंटे तक और काम चला 30। अब प्रारंभ से 4 घंटे बाद बी को भी बंद कर दिया जाता है। अब शेष टंकी को ए भरता है, यानी कि अड़सठ हो चुका है, भर चुका है, बत्तीस बाकी है। अब शेष टंकी को ए भरेगा 10 की एफिशिएंसी से। तो हम ये कह सकते हैं नल ए द्वारा, नल ए स्वयं के द्वारा किए गए कार्य का प्रतिशत बता दो। तो मैं यूं कह सकता हूं क्या कि नल ए बत्तीस और उन्नीस और पंद्रह, मतलब नल ए तो इन्वॉल्व है ही, क्योंकि यहां भी दो घंटे काम कर रहा है बेचारा, तो बीस और बीस चालीस और बत्तीस बहत्तर, बहत्तर परसेंट अकेला ही भर देगा वो टैंक को, क्योंकि नल ए ही सबसे मेहनती लग रहा है मेरे को, जो दस की एफिशिएंसी से शुरू में भी काम कर रहा था और बी के साथ भी काम कर रहा था, सी के साथ भी काम कर, तीनों के साथ भी काम कर रहा था और अकेला भी काम कर रहा है। ठीक है, चलिए सही है ना। तो बेहतर ये केवल ए के लिए आया है, तो उसमें एफिशिएंसी एफिशिएंसी का डिवाइड करना भी बेकार है, क्योंकि ये पूछ रहा है कि काम का कितना प्रतिशत कर लिया। तो टोटल सौ है ना, तो देखो यहाँ बत्तीस काम अकेला ए करेगा, पहले भी बीस बीस करके आ चुका है वो। नेक्स्ट करो आराम से, सारे अच्छे क्वेश्चंस हम करा रहे हैं और मेरे स्टूडेंट जो पढ़ रहे हैं ना, मैं उन्हें रिजल्ट देकर दिखाऊंगा, ये मैं पहले ही बोल देता हूं।
पाइप ए, बी और सी किसी टंकी को 20, 30 और 60 घंटे में भर सकते हैं। 60 अगर अपना एलसीएम आ गया तो तीन, ये दो और ये एक हो चुका है। पाइप ए, बी और सी एक ही दिन सुबह सात बजे, आठ बजे, नौ बजे खोला गया। तो अगर सात बजे मान लो ए पाइप खोला गया है सुबह सात बजे, तो ए पाइप तीन की एफिशिएंसी के साथ एक घंटे में आठ बजे तक, अब आठ बज चुके हैं, तीन यूनिट भर देगा। अभी कौन आ गए, ए और बी दोनों खुल चुके हैं। अब कितने बजे तक, नौ बजे तक, तो एक घंटे में ये भर देंगे अब। हाँ, अब नौ बजे तीनों खुल गए छः की एफिशिएंसी के साथ, तो अभी तक पाँच और तीन आठ भर चुका है। तो टंकी कितने बजे पूरी तरह भर जाएगी, तो आठ भर चुका है, बचा कितना, बावन बटे छः, तो छः आठ अड़तालीस और दो बटे तीन, इसको साठ से गुणा करेंगे तो आठ घंटे चालीस मिनट, तो एक आ गया। और पहले कितना टाइम लग चुका है, आ, एक घंटा दो घंटे और, तो दस घंटे चालीस मिनट है। तो सुबह सात बजे, नौ बजे के बाद आप देखते हो, तो नौ बजे के बाद देखते हो तो आप ये देखिए नौ और आठ सत्रह, सत्रह का मतलब हो गया उन्नीस, या कह सकते हैं हाँ सत्रह का मतलब हो गया बारह और पाँच बज के चालीस मिनट, पाँच बज के चालीस मिनट, ठीक है। हाँ बी होगा क्योंकि नौ बजे के बाद ही देखा है मैंने डायरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। एक टैंक चार घंटे में तीनों पाइप ए बी सी से भर जाता है। सी जो है वो बी की तुलना में इतना तेज है, सी जो है वो बी की तुलना में इतना तेज है।
और बी ए की तुलना में तीन गुना तेज है, तो इनको तीन से गुणा करके इसको दो से गुणा करके बराबर बनाओ पहले। तो ए दो आ गया, बी छः आ गया, सी नौ आ गया, नौ और छः पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह और चार घंटे में तीनों पाइप भर देते हैं। ए अकेला कितने में, सत्रह चौके अड़सठ बटे दो, चौंतीस घंटे में। जामा पहना दिया ना, बहुत अच्छे भाई, बहुत बढ़िया आप कर रहे हो, मैं देख रहा हूँ, अच्छे अच्छे प्रश्नों को बना रहे हो, यही है बस, और क्या है, इसी को लर्निंग कहते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, आराम से बनाना, समय ले लो चाहे। क्वेश्चन अच्छा है, कैपेसिटी निकालने के ऊपर है, बनाइए। 216 सही आंसर आ रहा है भाई। ए किसी टंकी को 43.2 मिनट में, बी किसी टंकी को 108 मिनट में, ये सब मिनट का ही काम है। अब एलसीएम सबसे बड़ा टास्क हो जाता है और हर किसी के बस की बात नहीं है इस त-, इस तरह के क्वेश्चनों का एलसीएम निकालना, बट आप निकाल सकते हो, क्योंकि अगर आप यहाँ मानते हो 216 तो आपका एलसीएम सही है। ऐसा क्यों? क्योंकि 432 भी मानते हो तो भी ठीक ही है, क्योंकि अगर आप भाग दोगे इसका तो पॉइंट ऊपर चला जाएगा और पांच बार चला जाएगा भाग, और 108 का भाग दोगे तो दो बार चला जाएगा। तो ये बिल्कुल सही एलसीएम हमने माना है। सर आपको कैसे पता? मेरे को जब चार सौ पच-, मेरे दिमाग में 432 आया पहले, क्योंकि ये, ये इससे भी जा, जा रहा है, मैंने कहा 216 ही मान लेता हूँ ना, उससे भी चला जाएगा, ठीक है। अब सी जो पाइप है इसे 3 लीटर प्रति मिनट की दर से खाली कर सकता है, तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो 54 मिनट में भरते हैं। तो यहाँ तीनों पाइप का भी लॉजिक है, तो वो मैंने ध्यान ही नहीं दिया, लेकिन 54 आ गया तो 108 से जा रहे हैं तो 54 से तो जाएगा ही जाएगा। कितनी बार? 8 बार, 8 बार या 4 बार? 4 बार। तो यहां से एक चीज निकल कर आ रही है कि सी तो खाली करने वाला पाइप है, तो ये अगर 5 है, ये अगर 2 है, तो ये प्लस का 4 कैसे हो सकता है? क्योंकि ऐसे हो सकता है सर, ये हो गया 7, ये, ये माइनस का 3 होना चाहिए। अब ये जो 3 है ये 3 लीटर पर मिनट के ही बराबर है, यानी कि एक बराबर आपका 1 हो गया। हाँ, यानी कि 216 जो माना है आपने, यही 216 लीटर आंसर होगा।
इसलिए बढ़िया क्वेश्चन हो जाते हैं। उम्मीद कर रहा हूं कि मैं आपकी उम्मीदों पर खरा उतर रहा हूं और आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन कराने से आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, ये मैं चाहता हूं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूं, आप ट्राई करिए, समय आपका शुरू हो जाएगा, आप करके बताइए। अब समान क्षमता के नौ नल पानी की टंकी को 20 मिनट में भरते हैं। मान लो एक ही एक क्षमता है सबकी, तो नौ नल 20 मिनट में भर सकते हैं। उसी टंकी को अगर 15 मिनट में भरना है तो समान क्षमता के कितने नल चाहिए? तो तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह और पांच चौके बीस, एम डी एच लगा दो, बारह नल से काम चल जाएगा। बारह नल चाहिए समान क्षमता के ऐसे, और तब जाके टंकी फुल हो जाएगी। अगला है, आराम से करना, ऐसे प्रश्नों को पेशेंस से करना होता है और धीरे धीरे पढ़ पढ़ के करो, एक एक लाइन को पढ़ो। जल्दबाजी करते हो तो गलती के चांसेस हंड्रेड परसेंट हैं। करो आराम से। Pipe A B, pipe A और बी एक टैंक को 16 और 24 घंटे में भर सकते हैं। पाइप ए और बी 16 और 24 घंटे में भर सकते हैं, 48 ले सकता हूं। सी उस पूरे टैंक को एक्स घंटे में खाली कर सकता है, 48 एक्स ले सकता हूं। अब सभी पाइपों को इतने बजे खोल चालू कर दिया जाता है और सी को ढाई बजे बंद कर दिया जाता है। अगर उसी दिन रात को इतने बजे टैंक भर गया तो एक्स का मान। आराम से करिए, ये तीन एक्स हो गया, ये आपका दो एक्स हो गया और ये आपका अड़तालीस हो गया, ये खाली कर रहा है माइनस में हो गया। अभी बोला जा रहा है सभी पाइपों को साढ़े दस बजे चालू कर दिया और सी को ढाई बजे बंद कर दिया, तो साढ़े ग्यारह, साढ़े बारह, डेढ़ और ढाई, चार घंटे तक ये सब चालू रहा सिस्टम। तो चार घंटे का मतलब पांच चौके बीस एक्स माइनस अड़तालीस इंटू चार, ये सब चालू रहा है इतना। और उसी दि-, उसी दिन रात को कितने बजे, साढ़े आठ बजे टैंक भर गया। जब आपने ये बंद कर दिया ना, टैंक भर गया कितनी देर में, साढ़े आठ बजे, यानी कि ढाई बजे के साढ़े साढ़े तीन, साढ़े चार, साढ़े पाँच, साढ़े छः, साढ़े सात, साढ़े आठ, छः घंटे बाद। तो छः घंटे तक फिर ये चालू रहे होंगे भरने वाले। तो पाँच एक्स इंटू छः तीस एक्स, तो अब टंकी भर चुकी है अड़तालीस एक्स। तो यहां से कहानी ये आ रही है सर, दो एक्स बराबर अड़तालीस इंटू चार, तो एक्स बराबर छियानवे आ गया। तो एक्स बराबर छियानवे ही सही है। मजा आ गया। अगर हमने गलती की हो या कोई कॉन्सेप्ट में दिक्कत हो तो आप कान पकड़ सकते हैं हमारे, लेकिन अगर हम आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहे हैं और आप सीख रहे हैं तो भाई यही है कॉन्सेप्ट। अगला करिए, कैपेसिटी के ऊपर है फिर से। 600 गैलन आपका राइट आंसर है। दो पाइप हैं सर, पहला पाइप 24 मिनट में और दूसरा वाला 40 मिनट में एक खाली टैंक को भर सकता है। तीसरा पाइप 30 गैलन पानी खाली कर सकता है, लेकिन ये, ये कैपेसिटी है। यदि तीनों पाइप है तो एक घंटे में भर जाता है, तीनों पाइप हैं तो। तो पहला पाइप, दूसरा पाइप और तीसरा पाइप है, एक घंटे का मतलब 60 मिनट। तो मेरा ये मानना है कि 120 मानने में कोई हर्ज नहीं है। इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी 5, इसकी 3 और इसकी, अ, भर रहा है ना अभी भी तो प्लस का 2, तो ये प्लस का 5 है, ये प्लस का 3 है और ये कितना होगा माइनस का 6, क्योंकि तभी प्लस का 2 बैठ सकता है। तो 6 बराबर अगर आपका 30 गैलन हो गया पर मिनट, तो एक बराबर पाँच, तो एक सौ बीस इंटू पाँच करेंगे तो छह सौ आंसर। मजा आ गया। यहाँ एक छोटी सी चीज और हो सकती है आपके साथ में गलत, कि यार यहाँ मिनट दे रखा है, अभी तो सब मिनट में है, यहाँ घंटे दे रखा होता, यहाँ मिनट में दे रखा होता तो यूनिट चेंज करते, ये बात ध्यान रखना बस, ठीक है। वो यूनिट चेंज करने का दिमाग में रखना है ना। अगला करिए, दो पाइप एक टंकी को क्रमशः तीन घंटे, दूसरा पाइप तीन घंटे पैंतालीस मिनट और एक तीसरा पाइप पूरी टंकी को एक घंटे में खाली कर देता है, एक घंटे में। तो चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे चार, ये एक हो गया, पंद्रह आपने ले लिया, तीन पंजे पंद्रह, ये हो गया चार और ये हो गया पंद्रह, ये खाली कर देता है ना माइनस पंद्रह। टंकी आधी भरी हुई है पहले से ही, यानी कि साढ़े सात यूनिट टंकी पहले से ही भरी हुई है। तीनों पाइप चालू कर दिए जाते हैं, कर दे भैया हमारा क्या ले रहा है, टंकी खालू खाली होगी, डायरेक्ट खाली होना शुरू हो जाएगी छह की एफिशिएंसी से। तो बस कितनी देर में हो जाएगी खाली, तो पंद्रह बटे साठ है ना, तो ये हो गया सॉरी बारह, अब ये मिनट में निकालना है तो साठ का गुणा कर दो और पचहत्तर मिनट में खाली हो जाएगी। पचहत्तर मिनट कितना होता है, हाँ पचहत्तर मिनट लगेंगे, पचहत्तर मिनट, पचहत्तर ही आ रहा है, हाँ तो ये गलत है ऑप्शन फिर, और क्या आपका पचहत्तर है तो हमारा पचहत्तर है, तो जिनका भी आंसर एक घंटे पचहत्तर मिनट आ रहा था वो सही है। अगला भी कर दो, पंद्रह मिनट है।
टंकी ए, एक टंकी को नली ए द्वारा दो घंटे में, नली बी द्वारा छह घंटे में, और सुबह दस बजे नली ए को खोल दिया जाता है और बी को भी ग्यारह बजे खोल दिया जाता है, किस समय पूरी भरेगी? तो टोटल मैंने मान लिया बारह, ये हो गया छः और छः ही मान लो ना भाई, तो ये हो गया तीन और ये हो गया एक। दस बजे नली ए को खोल दिया जाता है, तदनुसार यदि नली बी को भी ग्यारह बजे खोल दिया जाता है तो तीन यूनिट हो गया। अब बी को भी खोल दिया तो अब चार की दर से तीन बटे चार, क्योंकि तीन तो भर चुका है, तीन बटे चार, एक घंटे तक तो तीन तो भर चुका था ना, पैंतालीस मिनट, तो एक घंटे पैंतालीस मिनट लगेंगे दस बजे के बाद में, तो ग्यारह बज सॉरी ग्यारह बजे खोल दिया तो बारह बज के पैंतालीस मिनट, राइट, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट, क्योंकि ग्यारह बजे खोला है ना और एक घंटे में इतना भर चुका था पहले, तो ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट आंसर आएगा, ध्यान रखना। हाँ वो ग्यारह बजे के बाद ही देखना है वो फोर्टी फाइव मिनट जो आया, क्योंकि तीन तो आपने एक घंटे में भरी दी थी पहले। अगला क्वेश्चन देखिए आप, देखो तीन नलियां हैं, पहली दो नलियां ए और बी चालू करते समय, चालू करने पर तीसरी नाली सी की तुलना में ताल को खाली करने में आधा समय लेती है। ए प्लस बी समय आधा ले रही है, अरे समय आधा ले रही है तो एफिशिएंसी डबल हो जाएगी। ये एफिशिएंसी का रेशो उल्टा हो जाता है ना, बताया हुआ है आपको, इसमें क्या शर्म है। इसी प्रकार उन्हीं में नाली ए अकेली चालू करने पर बी की तुलना में आधा समय लेती है, समय आधा है, एफिशिएंसी दुगनी। बात को जरा समझिएगा, यहां आ रहा है तीन इनका योग और यहां आ रहा है दो, बराबर करने के लिए यहां इसको छह बनाना पड़ेगा और यहां पर इनको भी छह बनाना पड़ेगा। तो यहां से ये कंक्लूड हो गया कि जो ए की जो क्षमता है वो चार है, बी की जो है वो दो है और सी की जो है वो तीन है। ये हुई ना बात, सही है, सेट है। वे तीनों एक साथ खाली कितने मिनट लगाते हैं, तीनों एक साथ। तो देखो ये हो गया सात और दो नौ, नौ छह घंटे चालीस मिनट, तो चालीस मिनट दो बटे तीन, अठारह और दो बीस, तो नौ इंटू बीस बटे तीन यानी कि साठ आपका टोटल वर्क आ गया। ए कितना, चार का भाग दे दो पंद्रह। क्या गजब का क्वेश्चन है और क्या गजब तरीके से हमने किया भी है। तो जिनका राइट आंसर पंद्रह है ना, वही आंसर है, बस खेल हो गए। आगे चलते हैं। ये बढ़िया क्वेश्चन है जो व्यास के ऊपर आधारित है, पाइपों के व्यास के ऊपर। अच्छा है, पेपर में आता है, कंफ्यूज नहीं होना, आसान तरीका बताऊंगा, ठीक है। चलो अब व्यास हो या रेडियस हो बात बराबर है, है ना। तो बोला जा रहा है कि तीन पाइप के अलग अलग व्यास दे रखे हैं, तो रेडियस का रेशो भी यही रहेगा, अनुपात लिख लेंगे अभी रुको। सबसे बड़ा पाइप इकसठ मिनट में भर सकता है। प्रत्येक पाइप द्वारा पानी जो निकलता है उसके व्यास के वर्ग के समानुपाती बहता है। अच्छा, तीनों पाइपों मिलकर उस टैंक को कितने समय में भर पाएंगे? देखो मैंने अभी आपको समझाया कि व्यास और रेडियस का रेशो वही है, यहाँ एक, यहाँ चार बटे तीन और यहाँ दो, तो यहाँ आया तीन, यहाँ आया चार और यहाँ आया छह। अनुपात निकालेंगे, यहाँ आ जाएगा नौ, यहाँ आ जाएगा सोलह और यहाँ आ जाएगा छत्तीस। ये मैंने लिख दिया है, क्यों लिखा है, कैसे लिखा है आप ये समझ सकते हैं, क्योंकि स्क्वायर के समानुपाती है, ये इनके बहने की दर है, स्क्वायर कर दिया सबका। तो अगर मैं बोलूं कि टोटल कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, तो जो बड़ा वाला पाइप है इकसठ मिनट लेता है, तो छत्तीस की एफिशिएंसी से जो बह रहा है वह इकसठ मिनट ले रहा है। सोचो आप, देखो ना, सबसे बड़ा वाला पाइप इकसठ मिनट लेता है, तो आपसे क्या बोला गया, तीनों मिलकर, तो तीनों मिलकर यानी कि इकसठ का भाग दे दो, छत्तीस मिनट में भर जाएगा। तीनों मिलकर छत्तीस मिनट में भर देंगे। सबसे बड़ा वाला पाइप इकसठ मिनट लेता है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, लाइक वाइक भी करते रहो यार। हाँ, तो अगला प्रश्न आप लोगों के लिए बनाने के लिए है, आप ट्राई करिए इसको भी, बढ़िया है। देखो यहाँ स्पीड भी आ गई।
एक पानी की टंकी में तीन पाइप लगे हुए हैं जिनका व्यास आपको अलग अलग दे रखा है। इन तीनों नलों में पानी क्रमशः इतना इतना की गति से बह रहा है। व्यास दे दिया, मामला आपको समझ में आ गया होगा कि रेडियस का रेशो भी यही है और अलग अलग गति से बह रहा है। तो आप लोगों को देखो ये ध्यान रखना है कि वर्ग के समानुपाती तो होगा, क्योंकि एरिया तो मैटर करता ही करता है। क्योंकि जब आप वॉल्यूम की बात करते हैं ना, तो वॉल्यूम होती है speed into cross section area और कितने टाइम का है, यही तो होता है वॉल्यूम, स्पीड, एरिया और टाइम। तो यहाँ देखिए आपके सामने ये व्यास दे रखा है, तो इसका एरिया आर स्क्वायर के संदर्भ में होगा, तो स्क्वायर करना बहुत जरूरी है क्योंकि पाइप है ना, हाँ इसलिए। ठीक है, चलिए एक, नौ और सोलह, ओके। अब यहाँ स्पीड कितनी कितनी आ रही है, तीन, चार और पांच की स्पीड आ रही है। गुणा कर लिया, तीन नौ चौके छत्तीस और सोलह पंजे अस्सी, तीन छत्तीस और अस्सी। किसी को कोई दिक्कत? चलिए अभी क्या बोला जा रहा है सर, सबसे अधिक व्यास वाला पाइप इतने टाइम लेता है, तो टोटल वर्क, टोटल कैपेसिटी कैसे निकालोगे? सबसे अधिक व्यास वाला पाइप दो सौ अड़तीस और डिवाइड कर दीजिए कितना, एक सौ उन्नीस से, तीनों मिलकर कितने में करेंगे, तो एक सौ साठ आंसर आ गया। कैसा लग रहा है बता दें प्लीज। हाँ, स्पीड को गुणा करते हैं और ये यही यही जरूरी चीज है। अगला करिए, बढ़िया क्वेश्चन, हर क्वेश्चन अच्छे हैं। अब सोलह पाइप लगे हुए हैं, इसको एलिगेशन से आप करोगे ज्यादा अच्छे से होगा। अब जो बच्चे ने एलिगेशन लगाया होगा हो जाएगा।
एक टंकी सोलह नल लगे हुए हैं, कुछ टंकी में भरने वाले हैं, कुछ खाली करने वाले हैं। भरने वाला नल छह घंटे में, तो ये इनलेट नल हो गया छह घंटे में, और आउटलेट है खाली करने वाला वो अठारह घंटे में खाली करता है। टोटल अगर अठारह मान लोगे ना आप, तो यहाँ हम देखेंगे यहाँ तीन आ रहा है और यहाँ माइनस का एक आ रहा है, ये इनकी क्षमताएं हैं। ठीक है भाई, अब क्या बोला जा रहा है, सभी को एक साथ खोल दिया तो इतने घंटे में भर जाती है। तो मैं ये कहता हूं कि अगर सारे के सारे अगर इनलेट पाइप है सोलह के सोलह, तो अड़तालीस की क्षमता आ जाएगी। सारे के सारे खाली करने वाले हैं तो माइनस का सोलह हो जाएगा, है ना। और ओवरऑल क्या आएगा, अठारह है ना, कितना टाइम लग रहा है, तीन बटे दो, तो यहां आएगा सर बारह। अब एलिगेशन लगा दो तो ये हो गया कितना, छत्तीस, और ये जुड़ेगा अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार नाम छत्तीस, नौ और सात सोलह, तो सात आपकी भरने वाली है और नौ खाली करने वाली है। तो खाली करने वाली पाइप है नौ, सात आपकी भरने वाली थी और सोलह आपकी। हाँ, ये ओवरऑल निकालना जरूरी है। ओवरऑल कैसे निकालोगे, ओवरऑल कैपेसिटी में टाइम का भाग दे दोगे आप, तो आपकी वो आ जाएगी एफिशिएंसी। ठीक है भाई, सारे कॉन्सेप्ट सारी चीजें क्लियर हो रही है ना। मैंने ऐसे क्वेश्चंस का कलेक्शन किया है दोस्तों आपके लिए कि आप अगर ये करके चले गए तो इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा, सोचो आप। और इतना काम करने में कितनी मेहनत लगती होगी आप ये सोच भी नहीं सकते कि हजारों लाखों क्वेश्चनों में से कुछ अच्छे क्वेश्चन सेलेक्ट करना टफ भी नहीं है, सारे एग्जाम ओरिएंटेड है। यही तो कला है भाई। करिए अगला, ये करिए अंतिम प्रश्न। किसी टंकी को भरने में दो नल लगे हुए हैं जो टैंक को 30 मिनट और 36 मिनट में भर सकते हैं।
नलों की रुकावट के कारण क्षमता का पाँच बटे छह भाग और नौ बटे दस भाग ही पानी निकल पाता है। तो सबसे पहले आप एलसीएम ले लीजिए, मैंने 180 ले लिया, जिससे यहाँ हो जाएगा छः और ये हो जाएगा पाँच। अब अच्छी बात पता है क्या है बताओ, कि ये पूरी क्षमता से नहीं निकाल पा रहे हैं। पहला वाला पाँच बटे छह क्षमता से, यानी कि छह की जगह पाँच ही निकाल पा रहा है, और नौ बटे दस, नौ बटे दस का मतलब आ, पाँच का नौ बटे दस से ही, यानी कि फोर पॉइंट फाइव से ही पूरी क्षमता से नहीं निकाल पा रहे, क्षमता कम है इनकी, ठीक कम हो गई ना रुकावट के कारण। तो कुछ समय बाद रुकावट हटा दी जाती है तथा इस इसके इतने मिनट के बाद टंकी भर जाती है। तो मैं ये कहता हूँ रुकावट हटाने के बाद तो 11 की एफिशिएंसी चलेगी फिर तो, और टाइम कितना लग रहा है इकतीस बटे दो, और टंकी भर गई। अब यानी कि कितनी भर गई है, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैतीस, चौंतीस, एक सौ सत्तर पॉइंट पाँच, यानी कि ये बताओ एक सौ सत्तर पॉइंट पाँच टंकी तो बाद में भरी है, तो कितना 9.5, तो 9.5 जो टंकी थी वो रुकावट के साथ भरी होगी। अरे हाँ, 9.5 की एफिशिएंसी यानी कि एक, एक मिनट के लिए, तो केवल एक मिनट के लिए रुकावट थी, फिर आपने रुकावट वो हटा दी। कैसा लगा तरीका, कैसा लगा बताओ भाई? लास्ट वाला देखा आपने कि यार इतना टंकी आपका, मतलब इतना आपकी टंकी मतलब बाद में भरी है, तो 9.5 पहले भरी होगी रुकावट के समय, तो उसकी एफिशिएंसी इतनी है, तो एक मिनट के लिए बस रुकावट रही होगी, उसके बाद बस खत्म काम। कैसा लगा सेशन प्लीज बताएं यार। मेहनत जो मैं करा रहा हूँ क्या वो सही है, क्या आपको मजा आ रहा है पढ़ने में? देखो कुछ ही छात्र होते हैं, हाँ, और यही नाम करते हैं आगे। और सिलेक्शन की दहाड़ डेली नौ बजे चल रही है, ऐसा आपको कोई करा नहीं रहा होगा, चाहे आप किसी भी डेडिकेटेड टीचर के पीछे भाग लें, हम करा रहे हैं। लेकिन और ये बहुत अच्छा एक पहल थी जहां मैं पूरा कंप्लीट कोर्स कराने के लिए उतर गया, और उतर गया तो उतर गया, आप जानते हैं मेरी आदत, और आदतें जब मैं बना लेता हूं तो उसी आदत के हिसाब से चलता हूं। अर्थमेटिक अब खत्म होने वाला है, तीन चैप्टर हैं, और तीन चैप्टर भी मैं कहूँ ना तो एक ही चैप्टर है ये, क्योंकि time speed distance train boat एक ही चैप्टर माना जाता है बेसिक से। अगर एडवांस मैथ बात करें तो एडवांस मैथ चालू हो जाएगी फिर आपकी चार, मतलब दो चार दिन में एडवांस मैथ चालू हो जाने वाली है। अगर आप मेरे से डिटेल में पढ़ना चाहते हो और आपको मेरे पे पूरा भरोसा है तो आप मेरे फाउंडेशन बैच में जरूर जुड़ना। मैं जुड़ने के लिए क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आप एक तो अफोर्डेबल बैच ले पाओगे, क्योंकि मैंने एक ये पहला ही बैच लेकर आया हूं, इसलिए इतना सस्ता लेकर आया हूं कि यार आप लोग सब ज्वाइन करके एक बार ये देख सको कि यार पढ़ाया कैसे जाता है और पढ़ते कैसे हैं और क्या कंटेंट मिलता है।
आपको भी एक अंदाज लगेगा चीजों का, ठीक है। तो आप मेरे साथ जुड़िए रेलवे सेक्शन में कैरियर विल ऐप पर, और कल से ही क्लास शुरू करिए, ठीक है। ये पैनेशिया ऑफ अर्थमेटिक है, ये बुक आप सभी के पास होनी चाहिए क्योंकि ये बेस्ट बुक निकल कर आने वाली है, और आप ये देखिएगा, ठीक है। और ये जीके में अगर तकलीफ आ रही है तो आप इसे अमेजन फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं। GK book by Sonia ma'am, और अच्छी बुक है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है एक ही पुस्तक। टेलीग्राम पर मैं पीडीएफ डाल दूंगा दोस्तों, पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी आपको। और मेरे साथ है ना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, आगे ले जाओ लोगों तक, सब लोगों का सपोर्ट इस पे चाहिए। शेयर करो, कमेंट करो और लाइक करो, ठीक है। बस बढ़िया पढ़ाई करो और कुछ नहीं चाहिए मेरे को, है ना। फाउंडेशन में अच्छा चल रहा है, सब कुछ बढ़िया है, आप लोग ज्वाइन कर लेना, है ना। कीप सपोर्टिंग, कीप लविंग, प्यार देते रहिए, प्यार बांटते रहिए, इसी तरह से आगे बढ़ते रहिए, रुकना नहीं दूंगा मैं आपको, ये ध्यान रखना। ओके, चलिए, bye bye, love you all, bye bye.